तो hello friends, welcome to my YouTube channel mister Y K technical Gyan. और आज मेरे पास अवेलेबल है Samsung Galaxy A14 5G। इस फ़ोन में आ चुका है एक नया सॉफ्टवेयर अपडेट जो कि है One UI 6.0 और Android version 14। अपडेट को तो मैं डाउनलोड कर चुका हूँ, बस मुझे इसे इंस्टॉल करना बाकी है। लेकिन मैंने एक अलग से video बनाई जिसमें आप software update डाउनलोड करते समय और software update install करते समय कौन कौन सी बातों का ध्यान रखें। video के लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप पहले वो video देखना, उसके बाद ही software update डाउनलोड करना, उसके बाद ही इसे इंस्टॉल करना। अब बैक टू द video अगर आपको दिखाऊँ तो आप देख सकते हो अपडेट रेडी टू इंस्टॉल, क्योंकि मैं इसे डाउनलोड कर चुका हूँ। आपको अगर software update इंस्टॉल करना है तो आपको क्या करना होगा, सिंपली अगर आपको अपने फ़ोन की सेटिंग्स पे क्लिक करना होगा। आप स्क्रॉल डाउन करना, आपको software update का ऑप्शन मिल जाएगा, उस ऑप्शन पे आप क्लिक करें। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करोगे आपको ऑप्शन मिल जाएगा डाउनलोड एंड इंस्टॉल, और उस ऑप्शन के ऊपर आप क्लिक करें। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करोगे आप देख सकते हो अपडेट रेडी टू इंस्टॉल, क्योंकि मैं तो डाउनलोड कर चुका हूँ। लेकिन यहाँ पर बड़े से अक्षर में लिखा गया है One UI 6.0। यहाँ पर कहीं भी android 14 नहीं लिखा गया, लेकिन ये android 14 का ही अपडेट है। अगर अपडेट की साइज़ की बात करी जाए तो दोस्तों यहाँ पर one point eight G B का ये software update है, मतलब आपको वाईफाई से डाउनलोड करना होगा। यहाँ पर एक कंडीशन साफ साफ लिखी गई है कि software update इंस्टॉल करने से पहले, डाउनलोड करने से पहले अपने फ़ोन का डेटा बैकअप ज़रूर लें। और यहाँ पर आपको बहुत से चेंजेस यहाँ पर आपको अपने इस फ़ोन में देखने मिलेंगे। जैसे आप स्क्रो स्वाइप अप करोगे आप देख पाओगे new look for your Galaxy. यहाँ पर बहुत से चेंजेस करे गए हैं और कौन-कौन से चेंजेस हैं यहाँ पर आप नीचे देखोगे तो व्यू ऑल चेंजेस, इस ऑप्शन पर आप क्लिक करोगे तो आपको बहुत से ऑप्शन देखने मिलेंगे, बहुत सी इन्फॉर्मेशन दी गई है। लेकिन मैं आपको सिर्फ वही इन्फॉर्मेशन बताऊंगा जो मेरे हिसाब से यूज़फुल है, जो लोगों के काम में आने वाली चीज़ है। बाकी तो बहुत सी चीज़ें यहाँ पर ऐड करी गई है। अब शुरू करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले आपको ऑप्शन मिल जाएगा क्विक पैनल। अब क्विक पैनल किसे कहते हैं, तो आप नोटिफिकेशन पर डाउन करते हो, ये सारी चीज़ें यूज़ करते हो, इसे क्विक पैनल कहते हैं। आप जो देख पाओगे यहाँ पर new layout for quick panel आप देख सकते हो। यहाँ पर जो बटन का लेआउट है थोड़ा बहुत इंप्रूव कर दिया गया है। उसके अलावा interactive access full quick panel, आप इजीली क्विक पैनल को पूरा एक्सेस कर पाओगे, यहाँ पर ये कहा गया है। आपको दो बार स्वाइप डाउन करने की शायद ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इसके अलावा क्विक एक्सेस ब्राइटनेस कंट्रोल, आप जल्दी से ब्राइटनेस को कंट्रोल कर सकते हो, यहाँ पर ये इन्फॉर्मेशन दी गई है। इसके अलावा इम्प्रूव एल्बम आर्ट डिस्प्ले, ये मुझे इतना इन्फॉर्मेशन नहीं लगा। उसके अलावा यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है इन्हांस लेआउट फॉर नोटिफिकेशन, जो नोटिफिकेशन उनका लेआउट को थोड़ा बहुत इंप्रूव कर दिया जाएगा। और vivid notif more vivid notification icon, जो नोटिफिकेशन आइकन से आपको ज़्यादा ऑप्शन देखने मिलेंगे। उसके अलावा short, short notification by time, अब जहाँ पर शॉर्ट नोटिफिकेशन बाय टाइम थोड़ा टाइमिंग को इंप्रूव कर दिया जाएगा। और इसके बाद अगर बात करी जाए तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा लॉक स्क्रीन, जो कि हम डिस्प्ले को ऑफ करके ऑन करते हैं उसे लॉक स्क्रीन कहते हैं। यहाँ पर आपको जो अपनी लॉक स्क्रीन के अंदर वॉच को हो, जो घड़ी होती है, आप इसे फ्रीली मूव कर सकते हो, यहाँ पर ये लिखा गया और कोई भी यहाँ पर नई चीज़ नहीं दी गई है। उसके अलावा बात करी जाए होम स्क्रीन, जो कि हमारे डिस्प्ले की बाय डिफ़ॉल्ट होम स्क्रीन होती है उसे कहते हैं। यहाँ पर सिंप्लीफाइड आइकन लैब्स को यहाँ पर कर दिया गया, जो आइकन्स के लैब है उनको जो लैब्स है इनको थोड़ा बहुत चेंज कर दिया जाएगा। उसके अलावा drag and drop with two hands, अब सैमसंग ने बहुत सी चीज़ों को दो हाथ से आप इजीली यूज़ कर सको, ऐसा नया डिज़ाइन करा है जो आप देख पाओगे, जो यूज़ करोगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा बेहतर एक्सपीरियंस मिलेगा। उसके अलावा अगर मल्टीटास्किंग की बात करिए तो मैं आप यहाँ पर आपको की पॉपअप विंडो ओपन, पॉपअप उसे कहते हैं जहाँ पर आप किसी एप्लीकेशन को छोटी सी कर देते हो और इसे यूज़ कर सकते हो, उसे पॉपअप कहते हैं। यहाँ पर कीप पॉपअप विंडो ओपन का आपको ऑप्शन मिल जाएगा। और Samsung जो कीबोर्ड है उसमें सिर्फ न्यू इमोजी डिज़ाइन ऐड करे गए और कोई भी यहाँ पर नई चीज़ को ऐड नहीं करा गया है। उसके अलावा यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है कंटेंट शेयरिंग, जो बहुत अच्छी चीज़ है। यहाँ पर आप कोई भी अपना फ़ोटो किसी को शेयर करते हो तो पहले आपको फ़ोटो दिखेगा कि आप कौन सा फ़ोटो शेयर कर रहे हो, ताकि आप कोई गलत फ़ोटो या कोई रॉन्ग चीज़ आप शेयर ना कर दो। उसके अलावा यहाँ पर अगर बात करी जाए तो वेदर, जो वेदर एप्लीकेशन है इसे थोड़ा बहुत इंप्रूव करा गया है। जहाँ पर new weather widgets, widgets shortcuts को कहते हैं जो अपनी होम स्क्रीन पर रखते हो, यहाँ पर न्यू विजेट्स ऑप्शन मिल जाएंगे वेदर के। उसके अलावा यहाँ पर आपको more information weather app, weather की एप्लीकेशन में आपको ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देखने मिलेगी और मुझे जो बहुत बहुत अच्छी चीज़ लगी। उसके अलावा इंटरैक्टिव मैप व्यू का यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा। इन्हांस लेआउट को थोड़ा बहुत आपको यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा। उसके बाद मुझे कैमरा से अगर आप देखोगे तो सिंपली एंड इंट्यूटिफाइड डिज़ाइन, यहाँ पर कैमरा की डिज़ाइन को थोड़ा बहुत इंप्रूव करा गया, अंदर से यूज़ करने में जो ज़्यादा बेहतर है। उसके अलावा कस्टम कैमरा विजेट्स, जो कैमरा के विजेट्स है उसे भी आप थोड़ा बहुत इंप्रूव कर पाओगे, यहाँ पर ये लिखा गया है। More alignment option for watermark, watermark उसे कहते हैं जब आप कोई फोटो खींचते हो और नीचे लिखा आता है capture this, capture by this phone या फिर पर्सन, यहाँ पर आप उसे मूव कर सकते हो और कुछ नहीं कर सकते, बस यहाँ पर ये लिखा गया है। और यहाँ पर जो स्कैन डॉक्यूमेंट ईजीली, जो डॉक्यूमेंट है उसे आप ईजीली स्कैन कर सकते हो, यहाँ पर ये ऑप्शन दिया गया है। और ज़्यादा कोई ऑप्शन आपको यहाँ यहाँ पर देखने नहीं मिलेंगे। हाँ, लेकिन यहाँ पर कुछ चीज़ें अच्छी चीज़ करी गई है। क्विक एक्सेस रेजोल्यूशन सेटिंग, यहाँ पर आप इजीली सिलेक्ट कर सकते हो आप फोटो किस तरीके से किस रेजोल्यूशन में क्लिक करना चाहते हो, जो मुझे बहुत अच्छा लगा। और सेम यहाँ पर आपको वीडियो के अंदर भी एक ऐसा ऑप्शन मिल जाता है जिसमें आप वीडियो किस रेजोल्यूशन में किस फ्रेम पर रेड करना चाहते हो वो भी आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा। और कीप पिक्चर योर लेवल का आपको ऑप्शन मिल जाता है, जो कि पिक्चर के साथ फोटोग्राफी को थोड़ा बहुत इंप्रूव करता है। और turn off up down to switch camera, यहाँ पर बस ये लिखा गया turn off up down, turn off switch, जो पावर बटन है उसे आप अप डाउन कैमरा को कर पाओगे, बस यही लिखा गया है। और अप्लाई इफेक्ट मोर ईजीली, जो आप फोटोज़ के फिल्टर को अप्लाई करते हो आप इसे ईजीली अप्लाई कर पाओगे, यहाँ पर ये लिखा गया है। और गैलरी के अंदर क्विक एडिटिंग डिटेल व्यूज़ का आपको ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर इजीली आप व्यूज़ देख सकते हो कि भाई फोटो किस चीज़ का है। Drag and drop with two hands, आप देख सकते हो दो हाथों के लिए फिर से Samsung ने एक चीज़ को ऐड करा गया है। उसके अलावा save clip image as a sticker, आप अपने फ़ोटोज़ को एज ए स्टिकर भी सेव कर सकते हो, यहाँ पर ये ऑप्शन मिलता है। और इन्हांस स्टोरी व्यू का आपको ऑप्शन मिल जाता है। स्टोरी व्यू से कहते हैं जहाँ पर आप अपने फ़ोटो को एक साथ मिटा मिलाकर कुछ अच्छी सी स्टोरी बना देते हैं, यहाँ पर ये लिखा गया है। उसके बाद अगर बात की जाए तो photo editor, photo editor Samsung ने बाय डिफॉल्ट अपने फ़ोन में दिया है, जो कि एक बेहतरीन चीज़ है ताकि आप कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन उससे डाउनलोड ना करो। यहाँ पर इन्हांस उसका लेआउट को इम्प्रूव कर दिया गया है।
और एडजस्ट डिस्क्रिप्शन आफ्टर सेविंग, यहाँ पर जो डिस्क्रिप्शन है उसे आप इजीली ऐड कर पाओगे। यहाँ पर थोड़ा बहुत अच्छा इन्फॉर्मेशन दी गई है। उंडू एंड रीडू, अब यहाँ पर ये होता है जब आप फोटो एडिट कर रहे हो आपसे कोई गलती हो जाती है तो आपको पूरा फोटो डिलीट करने की ज़रूरत नहीं है, बस आप उस पर क्लिक करें और वो जैसा था वैसा हो जाएगा, एक स्टेप पीछे हो जाएगा। ड्रैग और custom sticker, draw custom sticker, अब यहाँ पर आप कस्टमाइज स्टिकर को ड्रॉ कर सकते हो। और new text background and style, जो टेक्स्ट के बैकग्राउंड है और स्टाइल को थोड़ा बहुत यहाँ पर ऐड करा जाएगा। स्टूडियो जो कि वीडियो एडिटिंग का एक ऑप्शन है जिससे आप अपने फ़ोन के अंदर ईजीली वीडियो एडिटिंग कर सकते हो। यहाँ पर more powerful video editing option मिल जाएगा और टाइम्स लेआउट का ऑप्शन मिल जाएगा आपको। Save as a edit, save and edit project, यहाँ पर आप जाओ तो अपने वीडियो कंटिन्यू और काम करना चाहते हो लेकिन बाद में वो भी आप सेलेक्ट कर सकते हो या फिर डायरेक्टली सेव भी कर सकते हो। वीडियो प्लेयर के अंदर या वीडियो प्लेयर जो बाय डिफॉल्ट वीडियो प्लेयर है उसका इन्हांस लेआउट कराया और बस इन्हांस प्लेबैक स्पीड कंट्रोल करा गया और किसी भी चीज़ को यहाँ पर इंप्रूव नहीं करा गया। Samsung एप्लीकेशन, Samsung हेल्थ जो कि Samsung की एक एप्लीकेशन है, यहाँ पर बस उसका थोड़ा बहुत लेआउट को इंप्रूव करा गया और कुछ भी नहीं। और हाँ, यहाँ पर कस्टम वाटर कप साइज़ आप कर सकते हो बस, और कुछ भी नहीं। कैलेंडर की अगर बात करिए तो कैलेंडर में आप बहुत से शेड्यूल्स और बहुत सी ऐसी चीज़ें होती है जिसे आप इजीली एक्सेस कर सकते हो। यहाँ पर थोड़ा बहुत उसके अंदर एडि-, एडिटिंग करेंगे शेड्यूल के अंदर, रिमाइंडर के अंदर, more event with two hands, यहाँ पर आप अगेन दो हाथ से और चीज़ें कर सकते हो, ऐसा लिखा गया है। रिमाइंडर एक अच्छी चीज़ है जहाँ पर आप नॉर्मली बहुत सी चीज़ों को याद रखने के लिए इस्तेमाल, इसका इस्तेमाल करते हो। अब रिफाइंड रिमाइंडर व्यू लिस्ट, यहाँ पर आपके रिमाइंडर की लिस्ट को थोड़ा बहुत इंप्रूव करा कर दिया जाएगा। न्यू रिमाइंडर कैटेगरीज का आपको ऑप्शन मिल जाएगा। उसके अलावा यहाँ more option to create a reminder का भी आपको ऑप्शन मिल जाएगा, आप नए रिमाइंडर भी क्रिएट कर सकते हो। क्रिएट ऑल डे रिमाइंडर, आप चाहते हो कि पूरा दिन मुझे याद आता रहे कि भाई मुझे क्या करना है, वो भी आप कर सकते हो। Samsung, Samsung इंटरनेट जो एप्लीकेशन है उसमें एक अच्छी चीज़ करी गई कि video play in a background, background में आपकी वीडियो प्ले कर सकते हो। More bookmark and tap with two hands, अब अगेन दो हाथ का आप इस्तेमाल कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा स्मार्ट सिलेक्ट, जहाँ पर ईजिली आप फोटो के अंदर ई टैक्स को और चीज़ों को सिलेक्ट कर सकते हो। और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है मैग्नीफाइंग व्यू, कोई फोटो में कोई छोटी सी चीज़ है तो आप उसे मैग्नीफाइंग कर सकते हो, यहाँ पर ये भी लिखा गया है। Bixby text and call, Bixby एक Samsung का वॉइस असिस्टेंट है जो कि गूगल असिस्टेंट, सीरी इस तरह इस तरह से ही वर्क करता है, लेकिन ज़्यादा बेहतर वर्क करता है, मैं पर्सनली कह सकता हूँ। मोड्स एंड रूटीन का यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा। Change apply your lock screen का यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा। न्यू कंटेंट का और बहुत सी चीज़ें मिल जाएंगी। फाइंडर एक अच्छी चीज़ है जहाँ पर आप अपने पूरे फ़ोन के अंदर कौन सी चीज़ ढूंढना चाहते हो वो भी आप यहाँ पर फाइंडर में सर्च करोगे तो आपको मिल जाएगी। उसके अलावा अगर बात और मैं यहाँ पर आपको माई फाइल का ऑप्शन मिल जाएगा, जहाँ पर free storage space in intelligent trash with gallery and voice recorder, यहाँ पर इंटेलिजेंट एआई के थोड़ा बहुत आपको गैलरी और वॉइस रिकॉर्ड करने जाएंगे। Copy file with two hand, यहाँ पर अगर आपको ऑप्शन मिल जाएगा। Samsung पास काफ़ी अच्छी चीज़ है जहाँ पर आपको बहुत से पासवर्ड आईडी आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, जो Samsung पास में यहाँ पर सेव हो जाते हैं, जिसे आप पास की से यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर ये लिखा गया है। सेटिंग्स के अंदर स्मार्ट एरोप्लेन मोड का आपको ऑप्शन मिल जाएगा, जो कि बहुत अच्छी बात है। ईजिली एक्सेस बैटरी सेटिंग यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगी। बुक ब्लॉक सिक्योरिटी थ्रेट, यहाँ पर आपकी जो फ़ोन की सिक्योरिटी को एक अलग लेवल पर ले ले आया जाएगा।
और यहाँ पर एक्सेसिबिलिटी, जहाँ पर आप टॉक बैक और ऐसी बहुत सी चीज़ें होती हैं जिससे मैं ना ही छेड़ूँ तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। और बाकी बहुत सी चीज़ें यहाँ पर मुझे अच्छी लगी। आपको कौन सा फीचर अच्छा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और कौन सा फीचर सैमसंग के और अच्छा करना चाहिए था ये भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिएगा और मेरी यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा।